पैक बनाने के लिए मैंने लिया है एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी और इसमें हम डालेंगे एक सीक्रेट चीज़। देखो ये क्या है, ये है आलू का रस। एक छोटे आलू को मैंने कद्दूकस करके उसका रस निकाल लिया है, तो जो मैं इसमें मिलाऊंगी यही सीक्रेट है। इसे लगाने से आपकी स्किन में इतनी चमक आ जाएगी और जो भी झाइयाँ वगैरह या डार्क सर्कल वगैरह हैं वो सब ख़त्म हो जाते हैं आलू का रस लगाने से। अब इसमें डाल दें कुछ बूंदे नींबू की। नींबू से भी नेचुरल ब्लीच का काम करता है नींबू हमारे चेहरे पर। और थोड़ा सा अगर गाढ़ा है पेस्ट तो इसमें हम एक दो चम्मच गुलाब जल डाल लेंगे। गुलाब जल भी हमारी स्किन के जो पोर्स होते हैं इन्हें टाइट करने का काम करता है। हाँ, इस वाले फेस पैक से हमारी स्किन ना टाइट, लाइट और बहुत ही अच्छी स्मूथ सी हो जाएगी। एक बार आप ट्राई ज़रूर करें। तो ये पैक बन के तैयार है। तो सबसे पहले हम करेंगे कच्चे मिल्क से अपने फेस को क्लीन। और जो फेस को क्लीन करने का काम होता है ना, कच्चा दूध इतना अच्छा करता है, आप कुछ भी ना लगाएं, बस कच्चा दूध हो उसमें एक रुई ऐसे डिप करें और अपने फेस पर अच्छे से अप्लाई कर लें इसको दो मिनट के लिए और फिर गिल्ले कपड़े से साफ़ कर लें। इस पैक को पायल और मैं दोनों लगा रहे हैं। अब मैं लगाती हूँ तो पैक थोड़ा ज़्यादा बना लेती हूँ, पायल भी लगा लेती है, क्योंकि इसे इस फेस पैक को किसी भी एज ग्रुप के लोग लगा सकते हैं, वो बड़े हों चाहे छोटे हों, टीन एज वगैरह जितने भी हैं वो सब लगा सकते हैं और बड़ी उम्र के भी लगा सकते हैं। देखो मैंने कच्चे दूध से अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लिया है और मैं गिल्ले टॉवले से इसको साफ़ कर लूँगी। और फेस दूध से साफ़ करने के बाद ही एकदम चमक सी आ जाती है फेस पे। आप भी देख सकते हैं और आप देख क्या सकते हैं कि आप ट्राई करके देखें इसको, तब आपको इसके रिजल्ट पता लगेंगे। अब मैंने जो फेस पैक तैयार करके रख रखा है उसे मैं अप्लाई कर लूँगी अपने पूरे फेस पे। तो इसे अच्छे से मिक्स करके और ये जो आपकी पिगमेंटेशन वगैरह है अच्छे से इस पर दो दो लेयर में अप्लाई करें। मुझे हल्की सी है पिगमेंटेशन कभी कभी दिखाई देती है जब मैं ज़्यादा धूप में निकल जाती हूँ तब। और जब आप धूप में जाते हैं तो सनस्क्रीन ज़रूर लगाएं, नहीं तो पिगमेंटेशन और थोड़ी बढ़ ही जाती हैं अगर हम धूप में डायरेक्ट निकल जाते हैं। और ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएँ, क्योंकि जितना ज़्यादा आप पानी पिएंगे बॉडी अंदर से अच्छी रहेगी, बॉडी हाइड्रेट रहेगी, तो ना ये आपके जो पिगमेंटेशन है, दाग वगैरह है फेस की स्किन, तो सब अच्छे हो जाते हैं। पानी पीने से बॉडी क्लीन रहती है तो फेस भी अच्छे से क्लीन रहता है। तो देखो मैंने कितना अच्छा सा ये अप्लाई कर लिया पूरे फेस पे और इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा है। आप एक बार ट्राई ज़रूर करें, आपको लगेगा कि हमने कितना अच्छा सा facial करवाया है अगर आप इस फेस पैक को लगाएंगे तो। और ये मैं बहुत ही अच्छे से दो तीन लेयर में इसको अप्लाई कर लिया है अच्छे से, आप देख सकते हैं कितना अच्छा सा है।
और आलू में ना बहुत ही अच्छी ब्लीच होती है नेचुरल और नींबू में भी। अगर आप मुल्तानी मिट्टी में भी नहीं लगाना चाहते तो आलू का रस निकाल के उससे कॉटन में लेके पूरे फेस पे अप्लाई कर लें, उससे भी बहुत अच्छी चमक आ जाती है फेस पे। अब मैं जो जो भी फेस पैक लगाऊंगी आपके साथ शेयर करूंगी, जुड़े रहिए मेरे से। देखो पायल ने और मैंने दोनों ने लगा लिया है। अब दस से पंद्रह मिनट के लिए हम इसे छोड़ देंगे सूखने के लिए। देखो जी फेस पैक सूख गया है, दस से पंद्रह मिनट हो गए हैं। और जब स्किन टाइट हो जाती है तो बोलना नहीं चाहिए। इस तरह आप एक गुलाब जल ले लें, कोई भी स्प्रे वाला हो आपके पास, और अच्छे से इसको गीला कर लें पहले, और हल्की सी थोड़ी सी मसाज कर लें, ऐसे हल्का सा रब कर लें इसको, तब आप पानी से धो सकते हैं। अगर आपके पास स्प्रे वाला गुलाब जल नहीं है तो ऐसे आप जो सिंपल वा, ये वाला होता है तो इसे लेके ऐसे इसको हाथों से गीला कर सकते हैं थोड़ा थोड़ा डाल के, तब आप थोड़ा हल्की सी मसाज करके फिर सिंपल वाटर से धो सकते हैं इसको। तो मैंने इसको अच्छे से गीला कर लिया है और मैं हल्की सी इस पर मसाज कर लूँगी, बहुत हल्के हाथ से। जहाँ आपको लग रहा है कि टाइट है वहाँ ज़्यादा प्रेशर ना डालें, आप हल्के हल्के हाथों से ही इसको मसलना है हमें। तो जितनी भी हमारी डेड स्किन वगैरह होती है ये एक्सेस ऑयल को भी निकाल देता है फेस से। और ये फिर आप गीले टॉवल से देखो, मैं आपको दिखाती हूँ कितना अच्छा रिजल्ट आता है इसका। अरे देखो मैंने कोई एक्स्ट्रा लाइट नहीं लगा रखी है अपने कमरे में। ये बहुत लोग तो रिंग लाइट का यूज करते हैं, चमक आ जाती है उससे। मेरे कमरे में जो एक लाइट जल रही है उसी का ये मैं आपको उसमें दिखा रही हूँ। बहुत अच्छा रिजल्ट है। और ये कोई ऐसा नहीं है कि भाई मैं वीडियो काट काट के इसको ये कर रही हूँ, आपके सामने ही फेस को क्लीन करके दिखा रही हूँ कि कितना अच्छा रिजल्ट है इसका। और बाद में सिंपल वाटर से धो के आऊँगी बाथरूम में जाके। आप देख सकते हैं कितना प्यारा सा फेस हो गया है। अगर आप इसको लगातार अप्लाई करेंगे, इसको आप हफ्ते में दो बार तीन बार अप्लाई कर सकते हैं अपने फेस पे, जितना आपको अच्छा लगे आप करिए। मैं चलो मैं मुंह धो के आती हूँ।
मुझे तो बड़ा अच्छा लग रहा है लगा के, एक मत एकदम स्मूथ स्मूथ सा फेस हो रहा है। और अभी इसके बाद आपको टोनर के लिए क्या करना है, आप रात में लगा रहे हैं दिन में लगा रहे हैं, जब भी आप लगा रहे हैं, टोनर की जगह आपको इस तरह स्प्रे वाला गुलाब जल लेना है और अपनी आईज बंद करके थोड़ा सा स्प्रे कर लेना है। और थोड़ा हल्के हल्के मसाज करनी है इससे और बस सो जाना है। सुबह आपका फेस बिल्कुल ग्लोइंग ग्लोइंग मिलेगा। ठीक है, तो चलिए करिए आप भी। Bye bye.